हेलो दूस्तों कैसे हैं आप उम्मीद करता हैं अच्छ होंगे फिट से स्वागते एक और नए वीडियो में आज हम बात करेंगे बेस्ट 5 वाटर गीजर जो कि आपके लिए सबसे बेस्ट लाइंगे इन 2022 अब ये तो आप सभी को पता है के विंटर का सीजन पास में आने ही पाला है और इंडिया के कुछ टेट तो ऐसे हैं जहां पर अभी से आपको विंटर का फील होना स्टार्ट हो गया होगा तो ऐसे में जारतर लोग प्रिफर करते हैं गरम पानी से नहाना और गरम पानी के लिए जो सबसे इंपोर्टेंट में रोल जो प्ले करता है वो होता ह गीजर लेकिन गीजर को बाई करने से पहले आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स है जो पता होने चाहिए कि उसके अंदर आपको जो कोटिंग मिलती है वो किसलिए की जाती है जुसके अंदर रोड आती है वो क्या काम करती है गीजर के अंदर और गीजर बाई करने से पहले ऐसे कौन से वो पॉइंट्स हैं जो आपको जान लेने चाहिए ताकि आप अपने लिए एक बेस्ट वोटर गीजर सेलेट कर पाएं तो इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा बेस्ट वाइन गीजर और अगर आप गीजर के बारे में सब कुछ जानना चाहते हैं इंडेप्ट डिटिल तो इस वीडियो से पहले मैंने गीजर की बाइंग गाइड का वीडियो बनायता जिसका लिंक आपको उपर आई बटन में मिल जाएगा आप वहां से जाके उसे चेक आउट कर सकते हैं तो यहां पर best 5 वोटर गीजर तो मैं आपको बताई दूँगा लेकिन मैंने जो वाइं गाइड बनायी ती उसके बिहाब पर यहां पर कुछ बेसिक पॉइंट्स हैं जो आपकी help करेंगे एक बैटर गीजर सेलेट करने में तो इन पॉइंट्स को आप सबसे पहले ध्यान से स देन आप 15 लीटर का गीजर कंसिडर करें और वहीं आपकी फैमिली बड़ी है 506 लोगे तो ऐसे में आप 25 लीटर की कैपसिटी वाला गीजर कंसिडर करें दोस्तों सेकिंड पॉइंट है दोस्तों पावर कंजप्शन ऑग गीजर बिसिकली जितने भी गीजर आते हैं 10 कैपसिटी चेंज कर देती है सेकिंड दिंग दोस्तों कि आप जब एक 2000 वाट की घीजर को पर आर चलाते हैं तो ऐसे में वह आपकी टू यूनिट इलेक्रिसिटी कंजूम करेगा पर आर तो ऐसे में आप जब भी कोई घीजर बाई करते हैं उसकी स्टार रेटिंग या मैटर करता है जो बड़ी-बड़ी मल्टीज या बिल्डिंग के अंदर रहते हैं अगर आप भी एसी बिल्डिंग में रहते हैं तो ऐसे में आपको मैं सजेस्ट करूँगा कि आप जब भी कोई घीजर बाई करें एट बार प्रेशर की कमपेटिबिलिटी वाला घीजर बा एसे में आप जब भी कोई घीजर बाई करते हैं और आपके घर में हाच वाटर की प्रबलम है तो ऐसमें आप घीजर के साथ वाटर वाटर सॉपनर जरू web करें क्योंकि वाटर software से आपका water तो है उसकी जो hardness वो तो कम हो जाती है लेकिन हाट वाटर आप की घीजर केовые ट तो ऐसे में अगर आप एक software यूज़ करते हैं तो ऐसे में आपके anodot की life भी लंबी हो जाएगी तो आपको इस चीज की ध्यानगनगी बहुत ज़्यादा ज़र होता है फिफ्थ पॉइंट है लुज़ के लिए अलग अलग बता दे लेकिन काम एक ही होता है बेसिकली आपका गीजर है उसके अंदर टैंक के अंदर जो है ग्लास की कोटिंग की जाती है जिसकी वज़े से जो टैंक है उसको स्केल फॉर्मेशन से बचा जाता है रस्टिंग नहीं ह और सब्सक्राइब दोके डिकाशने के पैले जिने, बीटा सर्विस्वीश पर वहाई तो फॉट्ट को मिलने चाहिए उसके टेंक पर आपको फाइजर तक की वर्णिटी चाहिए और वहीं उसके हीटिंग एलिमिंटपे आपको टू- की वर्णिटी तो मिलनी ही चाहिए तो यह basic criteria तो आप जरूर चेक कर लीजिए एक गीजर को बाई करने से पहले Second thing दोस्तों, installation की बात करें तो यह city to city vary करता है तो basically अगर आप एक गीजर का installation करवाते हैं तो वो 400-500 पर होता है लेकिन company आपके साथ यहाँ भी marketing strategy करती है कि आपको गीजर के साथ inlet या outlet pipe प्रवाइड नहीं करती है जो कि आपको separately buy करना होता है installation के time पे तो वहाँ कहीं ने कहीं आप से company एक्ट्रा पैसे चार्ज करने की कोशिश करती है तो make sure कि आप जब भी कोई गीजर buy करें उसके साथ आने वाले inlet या outlet pipe भी जरूर चेक करें और साथ ही साथ दोस्तो आप गीजर buy करें तो उसके installation charges आप company से पहले ही phone करके पता कर लें तो यह कुछ ऐसे points से जो आपको जान लेने चाहिए थे एक गीजर को buy करने से पहले दोस्तो अब बात करते हैं यहाँ पर best 5 water geezer की जो की आपके लिए सबसे best रहेंगे in 2022 फर्स नमबर पर हमाही तरफ साथ है दोस्तो यहाँ पर बजाज का नियो शक्ति 15 लिटर 4 star water geezer यह गीजर भी दोस्तो 2000 वाट की power rated capacity के साथ आता है और इसमें आपको titanium armament and swill flow technology मिल जाती है जो की special inner tank coating होती है जो आपके tank को corrosion से prevent करती है और साथी साथ इस geezer के अंदर भी आपको copper element मिलता है जिसकी life काफी longer होती है यह geezer भी दोस्तो 8 bar pressure compatible है और इसमें आपको wild free joint outer metal body देखने को मिलती है जो की काफी strong है और यह geezer भी दोस्तो titanium glass line enamel coating के साथ आता है जो आपके tank की durability increase कर देती है साथी साथ बात करें warranty की तो one year की warranty आपको इस geezer में मिलती है बजाज की तरफ से और बात करें वेट की तो 9.7 kg इस geezer का weight है दोस्तो बात करें प्राइस की दोस्तो तो 6,000 नन्यानूर पे इस geezer का price है दोस्तो आज की date में अब बात करते है इसके pros and scones के बार आपको इलनेट और आउटलेट पाइप प्रॉइड नहीं करती है और बात करूं इंस्सलेशन की तो वह भी free नहीं है तो ऐसे में अब जब भी यह गीजर बाय करें नियरबाय सर्वेस हेंटर भी पता कर लें और साथी साथ इसाथ इंस्सलेशन चार्जेश भी पता कर लें और इसमें भी आपको solid metal body देखने को मिलती है यह भी 8 bar pressure compatible गीजर है दोस्तों और इसमें आपको 3 level advanced safety features मिल जाते हैं जैसे capillary thermostat, automatic thermal cutout और multifunction valve जैसे feature इसके अंदर भी आपको magnesium anode road मिल जाती है जो कि prevent करती है corrosion और rusting से इस गीजर के अंदर दोस्तों आपको nickel coated special element मिल जाता है ज बात करें weight की तो 8.2 kg इस गीजर का weight है दोस्तों और बात करें warranty की तो 2 year की warranty आपको chromton की इस गीजर पर मिल जाती है और 2 year की warranty आपको इसके element में मिलती है और 7 year की warranty आपको इसके tank पर देखने को मिलती है बात करें प्राइस की तो 6850 पर इस गीजर का प्राइस दोस्तों आज क आप छो इंतले नहीं करते हैं और साथ改 अई उसी इंसालिशनन भी 4 नहीं है जब भी आप इस गीसर को फ्रीर मेंक्डी तो मेंक शूर्स जाए को सबछी हों पता करें हैं साथ ही साथ आप इसके इंसीसालिशन चार्ज़ कमपनी से पता करें जो कि वैरी कट हैं city to city अब थार्ड नमबर पर हमाई तरफ से आता है दोस्तो A.O. Smith HSE 15-Litre 5-Star Water Gizer ये गीजर भी दोस्तो 2000W की power rated capacity के साथ आता है और इसमें भी आपको 8-bar suitable compatibility मिल जाती है इस गीजर के अंदर दोस्तो आपको blue diamond glass line tank मिल जाता है जो कि prevent करता है 2X from Corison इसके अंदर आपको long lastic anode road मिल जाती है temperature control knob मिल जाती है और ये गीजर भी दोस्तो multifunction wall जैसे safety features या auto thermal cutout जैसे features के साथ आता है बात करें warranty की तो 2 years की warranty आपको गीजर पे मिलती है और 7 years की warranty आपको इसके tank पे दिखने को मिलती है बात करें weight की तो 11.8 kg इस गीजर का weight है दोस्तों और बात करें price की तो 849 पे इस गीजर का price है दोस्तों आज की rate में अब बात करते हैं इसके pros and cons के बारे में pros की बात करूं दोस्तों design काफी अच्छा है इस गीजर का build quality भी अच्छी है क्योंकि 11.8 kg का weight मिल जाता है fast rating करता है कौन की बात करूं दोस्तों तो company इस गीजर के साथ भी आपको inlet और outlet pipe प्रवाइड नहीं करती है और इस पे भी आपको free installation नहीं मिलती है तो यह चीज हर एक company की strategy होती है कहीं नहीं वो customer से एक्सा पैसा चार्ज करें through the installation, through the parts, whatever बस आपको इन strategies से बच के रहना है तो make sure जब भी गीजर भाइड करें service center से आप पहले confirm करें कि installation charges क्या है जो कि very cut है city to city और उस company का after sale service कैसा है तो make sure जब भी गीजर भाइड करें अब फोर नमर पर हमाई तरफ से आता है दोस्तों क्रॉम्टन सोलेडियम क्यू 15 लिटर 5 सर वाटर गीजर ये गीजर भी दोस्तों 2000 वाट की power rated capacity के साथ आता है और बात करूँ गीजर की durability की तो इसमें आपको high quality plastic body मिल जाती जो की काफी durable है इसमें आपको जो storage tank मिलता है उसमें आपको nano quality bond technology मिल जाती है जो आपके tank की life को enhance करती है इसके अंदर भी आपको glass line coated heating element मिल जाता है और 3 level advanced safety features देखने को मिलते हैं ये भी 8 बर pressure suitable गीजर है दोस्तों और इसमें आपको temperature control knob भी देखने को मिलती है बात करें weight की तो 8 kg इस गीजर का weight है दोस्तों और बात करें warranty की तो 2 years की warranty आपको इस गीजर पर मिल जाती है क्राउंटन की तरफ से और 2 years की warranty आपको element पर मिलती है और वही 7 years की warranty आपको इसके tank पर देखने को मिलती है बात करें प्राइस की दोस्तों तो 7,89 रुपे इस गीजर का प्राइस है दोस्तों आज की डेट में और ये गीजर भी काफी अच्छा हो सकता है आपके घर के लिए इस गीजर का लिंक भी आपको नीचे दिस्क्रिशन में मिल जाएगा अब बढ़ते हैं फिफ्थ और लास न प्राइबल बॉड़ी देखने को मिलते है इसमें आपको स्पेशल टाइटनियम एनेमल कोटिंग मिल जाती है और इस गीजर के अंदर भी दोस्तों आपको 3 लेवल एडवांस सेफटी फीचर देखने को मिलते है इस गीजर के अंदर आपको स्मार्ट बात लोजिक जेसे फ प्रेशर वाला गीजर है दोस्तों बात करें इस गीजर के वेट की तो इसका वेट है दोस्तों 8 kg बात करें वारंटी की तो 2 यह की वारंटी आपको गीजर पे मिल जाती है त्री यह की वारंटी आपको इस गीजर के टैंक पे मिलती है और बात करें प्राइस की दोस्तों त multiple capacity में अवलेबल हैं लिंक आपको नीचे डिस्केशन में मिल जाएंगे आप वहां से जाके इने चेक आउट कर सकते हैं according to your family size तो I hope दोस्तों मैंने आपके सभी डाउट क्लियर कर दियूंगे गीजर को बाई करने से पहले अगर अभी भी कोई डाउट है तो मेरी बाईंग गाइड का वीडियो देखना ना भूलें और हाँ ये वीडियो पसंद आया अच्छा लागा तो make sure आप चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर दबादे तो मिलते हैं और किसी वीडियो में ठैंक्स वर वाचिंग शॉपिंग बजार